दोस्तों यह आप देखें यहां से यह डोर निकलेगा और वो रहा अपना पूरा सेटप जिस काम को करने में एक गंटा लगजा था वो काम दोस्तों 20 मिनट में कम्पलीट हो जाता है दोस्तों आप यह जानते हैं ना कि आपके मोहित भाई अपने बर्ड की नहीं एक बड़ा सेटप तयार कर रहे हैं यानि कि सभी बर्ड को पोर्सन वाई सेट करने वाले हैं लेकिन आप यह नहीं जानते कि मोहित भाई से पहले यानि कि मेरे से पहले भी चुओ ने हमारे बड़ सेटप पर एक अलग से खुद का सेटप तयार कर लिया जी यहाँ दोस्तों हमारे बड़ सेटप में ही चुओ ने अपना एक अलग से सेटप तयार कर लिया यानि कि कल रात को मैंने देखा इससे पहले में भी नहीं जानता था कि हमारे बढ़ सेटप पर भी चुओ ने अपनी सूरंग बनाई है, अपना गोंसला बनाई है, अपना गर बनाया है, और काफी ब्रेडिंग भी हुई है, और चुओ अमारे बढ़ सेटप पर काफी ज़्यादा फेल गए, मुझे पता नहीं होने का रिजन ये है, कि दिन के सम में चुओे सेटप पर बाहर नहीं निकलते हैं, अज रहते हैं और लाट को दोस्तो एकड़े तक शेटप का आकान चल रहा था, और नाश्ट में एक बज़े में सेटप के अंदर गया, दोस्तों यहां बिजली का बॉर्ड है, इसका स्वीच अंदर है, तो स्वीच बन करन लिए रात को में एक बज़े अपने बड़ सेटप में गया, तो मैंने देखा एक साथ से आठ चुए हमारे बड़ सेटप में गूम रहे थे, तो रात को में काफी जदा डर गया, मैंने का बई ये क्या हुआ, इतने सारे चुए अचानक कहां से आये, तो वापिस दोस्तों थ सेटप के अंदर लेकर चलता हूँ, और दिखाता हूँ, दोस्तों रात को हमने अपने किसी भी बड़ को परेशा नहीं किया, यहाँ पर दोस्तों आप देखें, यह हमने ग्रीन नेट लगा रखी है, कि उस तरफ जो कान सले, तो उसे बड़ डिश्टप ना हो, ठीक है, व लवबर्स का पिंद्रा है, और दोस्तों आप एक बार हालत देखें सेटप की, ऐसा होता है जब काम चल रहा होता है, ठीक है, कश्टिक्सन का काम चलता है, तो यह आलत हो जाती है सेटप को की, और यहाँ आप देखें, यह चार पोर्सन का पिंद्रा है, वहाँ पर दोस्त तो कुछ ताइम पहले चूओँ ने एक सो्टा सा बिल किया था, चोटा सा सुरा किया था, वह और लो 훨씬 जग打, तीस्ची यांदर जो portionरी निम्हार ने पूरल बना रक्ठा है और रात को भूस तो दो सुबह हमında दोस्तो यहां खिदा कि दोस्तों वापिस अमने खोदने के बाद में पानी डाला इसके अंदर पानी डालने से यह पता जाता है कि आगे कहां काां कहां तक तक चुओंने बुल बना रख ए और इसके बाद दोस्तों हमने इसके आंदर ग्रीड डाली प्लाश्टर गरेंगे और काफी मजबूत हो ज का तो दोस्तों में थोड़ा सा इसलिए गपरा गया क्योंकि आगे ब्रेडिंग सीजन शुरू होने वाला है और दोस्तों ब्रेडिंग सीजन के दोरान अगर साथ आठ चुए अपने बड़ सेटप में गुमेंगे तो कोई ना कोई बड़ जरूर डिश्टप होंगे और और यहां से दोस्तो यह कटींग ओगी दिवार यहां से रास्ता होगा नई ऑर यहां से ऑब ऊसलिक होने簡़ और यहां से वर्जरी दोप की पूरे इसके अंदर entry होने के बाद हम पूरे setup को देख सकते हैं, पूरे setup के अंदर जा सकते हैं, और यहां से दोस्तों इस बार बज़री तोतों का काफी बड़ा space हम बज़री तोतों को दे रहे हैं, तो काफी जल्द आपको setup की update भी दी जाएगी, तो आज के इस वीडियों पर इतन आप पर भी मिलेंगे, या आप पर थोड़े से आपको हटके topic पर video मिलते रहेंगे, नोर्मली जो वीडियो आपको विकानेर bird information YouTube channel पर मिलते हैं, वेसे नहीं, उन से थोड़े से अलग, जो भाई हमारे bird setup पर आएंगे, जिन नए bird की entry होगी, जो नए bird हमारे bird setup से जाएंगे या इसे काफी सारे topic है, उन सभी के लिए मैंने ये channel बनाया था, तो दोस्तों, अलग अलग तरह के content के लिए मैंने एक नया YouTube channel बनाया था, जो कि आप देख रहे हैं, तो काफी ज़ल अलग अलग तरह के video आपको यहाँ पर भी देखने को मिलते रहेंगे, बाई बाई बाई